Good morning dear sixth class. Dear sixth class, today we are doing the chapter India Climate, Vegetation and Wildlife. This is the second part of the video beta. First part I already send you. तो फर्स्ट पार्ट पहले आप देख लो अगर आपने नहीं देखा। तो सेकंड पार्ट हम शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले वर्ड है नेचुरल वेजिटेशन का। वेजिटेशन का मीनिंग समझो क्या होता है। वेजिटेशन होते हैं वो प्लांट्स जो अपने आप बिना ह्यूमन बीइंग की इंटरफेरेंस के ग्रो होते हैं, उन्हें हम नेचुरल वेजिटेशन कहते हैं। देखो अगर कोई क्रॉप्स ग्रो करते हैं, हमने वीट लगाया है, बार्ले लगाया है, तो वो तो हमने बीज डाले तो ग्रो हुई ना, तो वो नेचुरल वेजिटेशन नहीं होती। नेचुरल वेजिटेशन क्या होती है? वो प्लांट्स होते हैं जो अपने आप ग्रो करते हैं उस एरिया के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग, उस एरिया के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग, वहाँ की सॉइल के अकॉर्डिंग, ठीक है, वो होती है नेचुरल वेजिटेशन। तो देखो हमने अपने आसपास ना, आपके घर के आसपास कोई खाली प्लॉट पड़ा होगा, खाली ज़मीन पड़ी होगी, तो आप देखना वहाँ पे अपने आप ही कुछ ना कुछ पेड़ पौधे से उग जाएँगे। वो नेचुरल वेजिटेशन होती है जो हम अपने आसपास खाली जगह पे देखते हैं। तो वहाँ पे how nice is to play in the field with green grass, ठीक है। There are also small patches, कई ऐसी जगहें भी होती हैं जहाँ पे बुशेस होती हैं, श्रब्स होते हैं, कांटेदार झाड़ियाँ, कैक्टस वगैरह होते हैं। कहीं कहीं किसी किसी जगह पे फ्लावरिंग प्लांट्स भी लगते हैं। तो there are many tall trees, छोटे छोटे ट्रीज या लंबे ट्रीज, उनकी कई की ब्रांचेज, ऐसे भी हमने आसपास वेजिटेशन हम देखते हैं। लीव्स कैसे होते हैं? नीम, मैंगो, है ना, और some which stand with few leaves, such palm leaves. तो इस तरह की वेजिटेशन हमें अपने आसपास देखने को मिलती है। The grassy shrubs and trees which grow on their own without interference, बिना किसी की इंटरफेरेंस के, बिना ह्यूमन बीइंग की हेल्प के जो ग्रो होती हैं ग्रासीज, घास, श्रब या ट्रीज, उनको हम नेचुरल वेजिटेशन कहते हैं। तो आपको इस बात की हैरानी होगी ये अलग-अलग क्यों होती हैं, किसी जगह पे वेजिटेशन कैसी होती है, किसी जगह पे वेजिटेशन कैसी होती है। तो ये डिपेंड करता है बेटे वहाँ की क्लाइमेट कैसा है उस जगह का, वहाँ रेनफॉल कैसी होती है। तो ये सारी चीज़ों के अकॉर्डिंग नेचुरल वेजिटेशन होती है। तो आगे हम पढ़ेंगे वाई आर फॉरेस्ट नेसेसरी, कि फॉरेस्ट जंगल जो है वो हमारे लिए क्यों नेसेसरी है। जस्ट वेट आई यस, तो देखो कि फॉरेस्ट जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। They perform various functions, forest बहुत सारे काम करते हैं, जैसे प्लांट्स रिलीज करते हैं ऑक्सीजन एंड हम उस ऑक्सीजन से ब्रीथ करते हैं, और प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करते हैं। कितना बड़ा काम करते हैं plants. Roots of the plants bind the soil, जो प्लांट्स की रूट्स होती हैं वो सॉइल को पकड़े रखती हैं, इससे सॉइल इरोजन भी नहीं होता।
फॉरेस्ट हमें और भी बहुत चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, जैसे हमें टिम्बर देते हैं वो फर्नीचर बनाने के लिए, fuel, wood, fodder, medicine plants, herbs, lac, honey, gum, ये सब कुछ हमें प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं। Forest are the natural habitat of wildlife. Forests में ही वाइल्ड लाइफ रहती है, जंगलों में ही वाइल्ड लाइफ जो जंगली जीव हैं वो रहते हैं। नेचुरल vegetation अगर को हम डिस्ट्रॉय कर देंगे तो रेकलेस कटिंग ऑफ ट्रीज करेंगे, फिर ये एनिमल्स बेटे कहाँ रहेंगे? इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ को प्लांट करना चाहिए और प्रोटेक्ट करना चाहिए जो ट्रीज़ एग्जिस्टिंग हैं। लोगों को इसके बारे में अवेयर होना चाहिए। We can have special programs, इसके लिए वन महोत्सव जैसे कई प्रोग्राम्स भी अर्थ पे चलाए जा रहे हैं अर्थ को ग्रीन रखने के लिए। तो ये देखो आपके सामने ये प्रोडक्ट्स दिखाए गए हैं जो सारे प्लांट से मिलते हैं, ये आप आराम से कर सकते हो। Dear students, I am very surprised कि ये ना न्यू बुक की पीडीएफ मैंने ओपन की है, इसमें काफ़ी टॉपिक्स नहीं हैं जो आपकी लास्ट ईयर की बुक में हैं, जैसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल क्योंकि देखो न्यू बुक में ये इंक्लूडेड नहीं है, माउंटेन vegetation, mangrove forest, तो वो सारे टॉपिक आपकी बुक से इस चैप्टर से न्यू एनसीईआरटी ने रिमूव कर दिए हैं। तो let us move to the next part. Next part है हमारा वाइल्ड लाइफ, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ में क्या है कि forests are home of variety of wildlife. There are thousands of species of animals, बहुत सारे तरह के जीव जंतु और बहुत तरह के reptile, amphibian, mammals, birds, insect, worm, ये सभी तरह के जो वाइल्ड लाइफ है ये फॉरेस्टिज में रहती है। नेक्स्ट है कि टाइगर जो है बेटा वो हमारा नेशनल एनिमल है। Tiger various parts of the country के अलग अलग पार्ट्स में मिलता है। गिर फॉरेस्ट गुजरात होम है एशियाटिक लॉयन का। गिर फॉरेस्ट है बेटा गुजरात में, वहाँ पे एशियाटिक लॉयन मिलता है। एलिफेंट और जो वन आर्म राइनोसॉर्स है ये हमें मिलते हैं असम के जंगलों में। एलिफेंट हमें मिलता है केरला और कर्नाटका में। कैमल की बात करो अगर आप वाइल्ड एस की, तो ये हमें मिलते हैं डेजर्ट में, ठीक है। और रन ऑफ कच्छ में भी मिलते हैं कैमल और वाइल्ड एसिस, ठीक है। कैमल एक्चुअली मिलते हैं हमें डेजर्ट में और वाइल्ड एसिस मिलते हैं रन ऑफ कच्छ में, ठीक है। जो वाइट गॉड है या जो स्नो लेपर्ड है, बियर है, ये सारे हमें मिलते हैं हिमालयन रीजन में, हिमालयाज में। और भी कई तरह के एनिमल हमारी कंट्री में थे, मंकी, वॉल्फ, जैकल, नीलगाय, चीतल, इस तरह के कई एनिमल्स भी हमारी कंट्री में मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारी कंट्री में बर्ड लाइफ भी बड़ी रिच है। पीकॉक हमारा नेशनल बर्ड है, उसके बिना पैरेट, पिजन, माइन, गीस, बुलबुल, डक्स, ये काफ़ी बर्ड्स हैं जो इंडिया में मिलते हैं। और हमारे पास कई सारी बर्ड सेंचुरीज भी हैं जो कि क्रिएट की गई हैं इन बर्ड्स को इनका नेचुरल हैबिटेट में रहने देने के लिए।
यहाँ पे बर्ड्स को हंटर्स से प्रोटेक्शन मिलती है, कोई इनकी हंटिंग नहीं कर सकता, ठीक है। उसके बाद है there are several hundred of species of snakes. बहुत तरह के स्नेक्स इंडिया में मिलते हैं, स्पेशली कोबरा स्नेक इंडिया में मिलता है, क्रेट्स इंडिया में मिलता है स्नेक। फॉरेस्ट्रीज की कटिंग करने के कारण, फॉरेस्ट्रीज की हंटिंग करने का कारण वाइल्ड लाइफ जो है इंडिया की वो डिक्लाइन हुई है बहुत तेज़ी से। बहुत सारे स्पीसीज ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। एक्सटिंक्ट का मतलब है लुप्त हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो अगर हमें उन्हें प्रोटेक्ट करना है तो इसके लिए हमें नेशनल पार्क्स, सेंचुरीज और बायो बायोस्फीयर रिजर्व्स को सेटअप करना होगा। और जो गवर्नमेंट है हमारी, just wait, has also started, हमारी गवर्नमेंट ने भी प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया है, प्रोजेक्ट एलिफेंट स्टार्ट किया है इन एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यू कैन आल्सो, हम भी अपना योगदान दे सकते हैं वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करने के लिए। कैसे, हम कैसे योगदान दे सकते हैं? हमें वो चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए जो एनिमल्स के पार्ट से बनी है, उनकी बोन्स से, उनके, अगर हम उन चीज़ों को खरीदेंगे नहीं उनके, तो कोई उन्हें मारेगा नहीं, ठीक है। अगर हम वो चीज़ें खरीदते हैं तभी लोग उन्हें मारते हैं। एवरी ईयर हमें वाइल्ड लाइफ वीक ऑब्जर्व करना चाहिए and first week of October को होता है ये वाइल्ड लाइफ वीक। और हमें लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए कि हम कैसे अपने एनिमल किंगडम को सेव करें, उनके हैबिटेट्स को कैसे कंजर्व करें। This is all about this chapter dear students. तो आगे आपका इस चैप्टर का बुक वर्क है, जिसमें फर्स्ट है the world's highest rainfalls occur in, तो वर्ल्ड की हाईएस्ट रेनफॉल होती है मासिनराम में। नेक्स्ट है मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये तो बुक वर्क भी चेंज हो गया है, पहले वाला बुक वर्क भी नहीं है इस बार, तो ये ध्यान रखना, आपको इसी पेज को टिक कर लेना और यही वाला बुक वर्क आपने करना है। सेकंड है उसका है wild goat and snow leopard are found in Himalayan region, इसका आएगा हिमालयन रीजन। तो बीच में जो थे एक दो एमसीक्यूज वो कट हो गए हैं। नेक्स्ट है during the south west monsoon period the moisture laden winds blow from the, इसका आएगा सी टू लैंड, ओके। उसके बाद है hot and dry winds known as loo, hot and dry winds क्या होती हैं, लू होती हैं। नेक्स्ट है the state of Andhra Pradesh and Tamil Nadu receive a great amount of rainfall during the season of, यहाँ पे आएगा ऑटोमन, ठीक है, ऑटोमन सीजन। उसके बाद है dash forestries in Gujarat, Gir forests, Gir forests in Gujarat is the home of Asiatic lion, lion आएगा यहाँ पे लाइन, कोई बात नहीं अगर कर लिए कोई नहीं इसमें से, अदरवाइज मैं आपको पीडीएफ में तो भेज ही दूंगी बेटा। Thank you and have a nice day. Your chapter is over. Have a nice day dear students. Bye to all.